हेलो दोस्तो मेरा नाम है अमर्जीत और स्वागत आपका एक और नए वीडियो में दोस्तो आज हम लोग सहीं कि हैं किसे वर्ट्पेस के लिए pages और category बना जाते हैं दोस्तो pages में आप यहाँ पर अपना about उसका page बना सकते है content ऌसका page बना सकते हैं तो आज हम दो यहीं सीखिंगे कैसे category create कियाता है तो यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको अपने website में जाका दिखाता हूँ कि यहाँ पर मैंने कितने तरह category बनाए हुए है So friends, यह रहा हमारा website और अभी आपनों जो टॉप में देख पा रहे हैं यह हमारा category यही कैटेगरी हमारे website में सोह हो रहा है मेन्यू बनकर इसके बात friends अगर आपने यहाँ पर नीचे जाएंगे तो नीचे में आपको जो है pages देखने को मिल जाएंगे जनले जो website दुस्तों उसमें pages नीचे ही सोह होता है about us content और privacy policy का page यहाँ पर मेरे website में आपने नीचे सोह हो रहा है तो इसे बनाने काफी एसान है आपको इसे बनाने के लिए ज़्यादा मेहनत करने ज़वत नहीं है यहाँ पर आज हमनों यहीं सीखेंगे कि कैसे pages बना जाता है उसके पर आपको category बनाने भी सिखाऊंगा तो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे कि यहाँ पर मैंने कुछ category पहले से बनायों के रखे हुए है आप यहाँ पर देखेंगे कि मैंने अलग-अलग post के लिए अलग-अलग category बनायों है तो यहाँ पर मैं जिस भी post में जाता हूँ उसका category में निचे यहाँ पर सो कर रहा है तो अगर आपको भी जानना है कि कैसे आप लोग भी अपने लिए इस तरह category बना पाएंगे तो यह वीडियो को लास्त देखते रहेगा तो फैंस चलिए चलिए अपने डेश्टॉप स्क्रिप पर और वहाँ पर सीखते है कैसे अपने लिए category और pages बना जाते है तो सबसे बहुत पर pages के बारे में सीखेंगे उसके आपको category के बारे में बताऊंगा So friends यह रहा हमारा website और अभी आप लोग जो टॉप में देख पा रहा है यह हमारा category यही category हमारे website में सोह हो रहा है menu बनकर इसके बात friends अगर आपने यह पर नीचे जाएंगे तो नीचे में आपको जो है pages देखने को मिल जाएंगे जनले जो website दुस्तों उसमें pages नीचे ही सोह होता है about us content और privacy policy का page यहाँ पर मेरे website में आप नीचे सोह हो रहा है तो इसे बनाने काफी एसान है आपको इसे बनाने के लिए ज़्यादा मेहनत करने ज़योत नहीं है यहाँ पर आज हमनों यहीं सीखेंगे कि कैसे pages बना जाता है उसके पर आपको category बनाने भी सिखाऊंगा तो यहाँ पर आपको देख पाएंगे कि यहाँ पर मैंने कुछ category पहले से बना के रखे हुए है तो यहाँ पर pages बनाने के लिए friends आपको सबसे पर क्या करना है कि अपने WordPress के dashboard में login हो जाना है तो यहाँ से मैं अपने WordPress के dashboard में आ जाता हूँ यहाँ आने के बाद friends यहाँ पर आपको option मिल जागा pages का तो यहाँ सबको pages में जाना है यहाँ पर सबसे पर आपको दिखाता है कि मैंने कितने थारे page पहले से बना कर रखे हुए है तो यहाँ पर मैंने तीन pages पहले से बना कर रखे हुए यहाँ पर आपको pages के अंदर में एक option मिल जाएगा add new का तो आपको इस add new पर click करना है इस पर click करने के बाद यहाँ पर आपको add title का option आ जाएगा यानि कि आप अपने page का क्या title देना चाहते है तो यहाँ पर मैं privacy policy 2 के नाम से आपर page grade करना चाहता हूँ यहाँ पर प्राइविसी policy 2 यहाँ पर title में type कर दूँगा यहाँ पर हमारा page का title दे दिया है इसके बाद यहाँ आपको क्या करना है आप यहाँ से चाहिए अपना page का content यहाँ पर लिख सकते है इसके आपद यहाँ से क्या करना है पब्लीश पर click कर देना है तो फ्रेंड्स यहां पर हमारा जो पेज है अभी से पब्लिस हुआ है लेकिन अगर मैं अपने वेबसाइट में आप पर जाकर दिखाऊंगा तो यह पेज कहीं पर भी सो नहीं होगा तो यहां से अगर मैं इसे रिफ्रेस्ट करता हूं तो आप लोग दिख पाएंगे कि मेरे वेबसाइट के पेज है वह यहां पर यह सो नहीं कर रहा है तो इसे में सो कराने के लिए यहां पर थोड़ा से मैनत करना है इसके लिए आपको वापस अपने बाटपेस के डैस बूर तो एपूर्ट में जाना है और यहां से आपको एपीरियंस में जाना है और यहां से कस्टमाइज में आ जाना है यहां जाने के बात फ्रेंड्स आपको ऐप्स testing मिल जाएगा मैन यूoid करोगा दोस्तों यह आपके theme में अलग हो सकता है यहाँ आपको ध्यान देना है कि आपका जो category याफिक पेजे से वह कहाँ पर show कर रहा है तो मेरे theme में यह menu के अंदर show कर रहा है तो यहाँ से में menus में जाओंगा इसके यहाँ पर बना हुआ footer menu यानि कि footer में show कर रहा है तो यहाँ से footer menu में जाना है इसके आप देख पाएंगे यहाँ पर तीन page है वह यहाँ पर show कर रहा है अगर मैं इनके position कर चेंज करूँगा तो यह website में भी change हो जाएगा तो मैं आपको करके दिखाता हूँ तो आप देख पाएंगे इसका position है अपने यहाँ से change हो जा रहा है अगर मैं इसे आगे पीछे कर रहा हूँ तो अब बात थे item को add करने के लिए इसके लापको add item पर click करना है और आपने जो page पहले से बना कर रखा हुआ है आपको simply उस page को select करना है यहाँ से मैं privacy policy 2 की page को select करता हूँ इसके यहाँ से आपको क्या करना publish पर click कर देना है तो यहाँ से आपको जो page आपके website में so होना start हो जाएगा तो आपको देख पाएं कि हमार जो privacy policy page जो बना होगा यहाँ पर दिख रहा है इसके आप जाए तो इसके आगे पीछे करके इसके position को change भी कर सकते हैं तो इसी तरीके से आप लोग भी अपने website के लिए pages को बना सकते हैं और फ्रेंट्स नेक्स वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे privacy policy को generate कियाता है और कैसे terming condition बना जाता है यह सारा कुछ में आपको next वाले वीडियो में बताऊंगा अब चले फ्रेंट्स जानते है कि कैसे category या फिर menu बनाया जाता है । सो फ्रेंट्स अब हम जानेंगे कैसे menus और category बनाया जाता है तो फ्रेंट्स यह पर आप आप जो category बना एंगे वह यह आपके menu के अंदर सो होगा तो यहां पर मैंने कुछ category पहले से बना कर रखे हुए है तो आपको समझाने के लिए यहां पर मैं दो category बनाने वाला हुआ हिंदी और इंग्लिस के नाम से तो category बनाने के लिए आपको क्या करना है आपको simply सबसे पहले अपने wordpress के dashboard में login हो जाना है यहां पर तुसको category बनाने भी सेम तरीका जैसे आपने pages में किया था तो यहां पर category बनाने के लिए यहां से जाना आपको पोस्ट में इसके अंदर आपको दिख जागा categories तो यहां सबको इस category में आना है इसका आपको यहां पर दिख पाएंगे मैंने कुछ category जो कि में मेंुट्र है जो कर र्स often ऐबनाने के लिए आपको नाम एंटर करने को कहा जाएगा तो यहां पर मैं हिदी नाम से category creator कर लेता हूं है अ तो आप जो भी नाम से के बना चाहते हैं आपको यहां पर नाम एंटर कर देना है तो यहां पर मैं हिंदी टाइप कर लेता हूँ आख को चैरिस सोब्यां अब नाहीं देने के बाद यहां पर असफेज़का पहलेए अनिकि आपक जो यू आल हो की स्टाप के बनेगा वह आप्या पर सेट कर सकते हैं नहीं तो आप इसे खाली रहने तो ताल करती है जाएगा इसके वाद यहां से का करना है अपको simply का करना है उन्हाइड कर देना तो यहां से आपका आ यहां हो जाए काश़ों नाम और यहां से अध्यमा चेयड पर पर क्लिक दना है तो यहां से हमhosप कंटेज़ी करेट हो गया है तो Friends अभी हमार वेबसाइट पसो नहीं होंगे तो मैं आपको दिखाता हूं Friends यह कैटऑर कहीं पर भी yorsunदर नहीं कर रहा है तो हमें यसे कैटगरी को अपने मैंन्यों के अंदर चोह कराना होगा है इसके लाफ यहां से कस्टमाइज में जाना है है इसके बाद cosa यहाँ आपको जाना अपने मैंनी वाले option में यहीं हमारे केटेगरी है जो कि मैंनीू के अंदर शो कर रहा है तो यहांसा आपको अपने मेन्यूवाले option में तो यहाँ से मेन्यू चला जहता हूँ उसके बाद मेन्यू है, मेन्यू आपको क्लिक करना है तो यहीं हिन्गी हमारी सारे क्यक्टेजुरि आइड करने के लिए आपको simply कुछ निकारना यहां से add item पर क्लिक करना है तो यहां से आप लुट देख सेते हैं अगर आपको इसे position को change करेंगे तो आपको इसली परसल जाए कि मेरा category करने के लिए आपको simply add item पर क्लिक करना है इसके बाद आपको category वाले option को select करना है तो यहां पर आपने जितने भी category बना हुए वह यहां आपको देखने को मिल जाएगा तो आप जिस भी category को add करना चाहते हैं आपको simply उसे select कर लेना है तो यहां से मैं हिंदी और इंग्रिस वाले category को select कर लेता हूँ इसके बाद आपको क्या करना है simply यहां से आप चाहिए इसका position भी change कर सकते हैं तो यहां से मैं इसे publish कर लेता हूँ आप लोग देखेंगे कि हमारे category है यहां पर मेरे menu बार में add हो गया है तो इसे तरह आप लोग भी अपनी category को create कर सकते हैं इसके आप इसके position को आगे पीछे यहीं से कर सकते हैं अगर आपको इसे आगे पीछे दिखाना है तो आप इस simply slide करके उपर नीचे कर सकते हैं अगर यहां पर आप लोग कुछ इस तरह कैसे अपने menu को बना सकते हैं और category को भी बना सकते हैं आपको आपको पता चलिए कैसे menu बना जाते हैं कैसे pages बना जाते हैं नेक्स वीडियो में लोग सीखेंगे कि कैसे pages को create क्या जाने कि कैसे privacy policy और कैसे contract पेज बना जाता है दोस्तों फ माते हैं